जय हिंद दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। श्री वशिष्ठ अकेडमी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस CURRENT AFFAIRS के लेक्चर में हम सबसे पहले बात करेंगे सूर्य किरण अभ्यास की। सूर्य किरण अभ्यास का पंद्रहवां संस्करण जो है वो हाल ही में आयोजित किया जा रहा है और इसका आयोजन जो है वो भारत कर रहा है उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। यह एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है जिसका नाम सूर्य किरण है। ये नेपाल और भारत की सेना के बीच में किया जाने वाला अभ्यास है, याद रखना है, जिसका इस बार जो है वो पंद्रहवां संस्करण का आयोजन किया जा रहा है। ये हर दो साल में होने वाला एक द्विवार्षिक सैन्य अभ्यास है जो दोनों देश बारी-बारी से अपने देश में आयोजित करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप मैप में देख रहे हैं, मैप जो नेपाल है वो एक हिमालयी देश है, पहाड़ी वाला देश है, पर्यटन इसकी अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार है। एक तरफ चाइना से लगा हुआ है, दूसरी तरफ इंडिया से लगा हुआ है। इसकी राजधानी जो है वो काठमांडू है, ठीक है। तो भारत के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूप से ये देश है, क्योंकि चाइना आ, कोशिश करता है कि इस पर अपना प्रभाव जमा सके, लेकिन भारत ने इस पर कई प्रकार की परियोजनाएँ चला रखी हैं और बहुत बड़े लेवल पर भारत इसको सहायता देता है। तो कहीं ना कहीं एक शक्ति संतुलन बनाने की कोशिश की जा रही है, वो चीज़ होती है। तो नेपाल का हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्व है और इसीलिए हम उसके लिए बहुत सारी चीज़ें करते भी हैं। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं नेपाल के इस सैन्य अभ्यास की दोस्तों, तो इसका उद्देश्य है दोनों देशों के सैनिकों द्वारा दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों में सैन्य संबंध स्थापित किए जाएँ, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि हिमालयन देश है और भारत का एक बहुत बड़ा क्षेत्र जो है वो हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों के अंतर्गत आता है। ऐसे में जो हमारी सीमा है उन दुर्गम इलाकों में, दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों में सैन्य संबंध स्थापित करें, ये इसका उद्देश्य है। इसके अलावा इस क्षेत्र में आपदा बहुत बड़े लेवल पर देखने को मिलती है, भले ही वो उत्तराखंड की बाढ़ हो या फिर हम आ, नेपाल के भूकंप की बात करें, बड़े पैमाने पर जो आ, मानव पूंजी है वो हताहत होती है, बहुत बड़े लेवल पर आर्थिक रूप से भी क्षति होती है। तो ऐसे में यहाँ पर मानवीय सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से ये जो अभ्यास है ये काम करेगा। आतंकवादी विरोधी अभियानों के लिए प्रशिक्षण प्रदान करना भी इस सैन्य अभ्यास का एक इम्पोर्टेंट बोल सकते हैं उद्देश्य है। दोनों देशों के बीच में विशेषज्ञता वाले संबंध स्थापित करना है, अंतर संचालनीयता को स्थापित करना है, तो इस दृष्टि से भी ये जो युद्ध अभ्यास है ये महत्वपूर्ण होता है। अगर इसकी बात करें दोस्तों तो इसका चौदहवां संस्करण जो था वो 2019 में नेपाल के साल झंडी में आयोजित किया गया था और इस बार इसका पंद्रहवां संस्करण जो इस साल आयोजित किया गया है, ठीक है। एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप बता दीजिएगा कहां पर हुआ है। अगला टॉपिक है दोस्तों आपका अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस। दोस्तों वैश्विक स्तर पर अगर हम बात करें तो बहुत बड़े संख्या में ऐसे लोग हैं जो बधिर हैं और इन बधिर लोगों के मानवाधिकारों की पूर्ण प्राप्ति के लिए सांकेतिक भाषा जिसके माध्यम से ये अपना संप्रेषण का काम करते हैं, जिसके माध्यम से ये अपना बातें दूसरे तक पहुंचाते हैं, इस सांकेतिक भाषा के महत्व के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इस दिवस की घोषणा की गई थी। हर साल तेईस सितंबर को पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस मनाया जाता है। अगर हम बात करें सांकेतिक भाषा क्या है दोस्तों, तो जिस प्रकार से हम भाषा की बात करें तो भाषा जो होती है वो एक माध्यम होती है जिसके माध्यम से हम किसी दूसरे तक अपने विचारों को पहुंचाते हैं, वो इन्हें समझ पाता है, दूसरे के विचारों को हम सुनते हैं, प्राप्त करते हैं, उसे समझ पाते हैं और एक प्रकार से जो विचारों का आदान प्रदान है उसका माध्यम बनती है भाषा। और जिसी से कहीं ना कहीं हम बोल सकते हैं आगे जाके संबंध, परिवार और समाज का निर्माण भी होता है। तो समाज के निर्माण, राष्ट्र के विकास में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कोई भी भाषा। भाषा की जब आप बात करते हैं दोस्तों तो एक भाषा लिखित भाषा होती है, दूसरी मौखिक भाषा होती है और तीसरी होती है सांकेतिक भाषा। जो लिख के अगर हम बात अपने दूसरों तक पहुंचा पा रहे हैं तो वो लिखित भाषा है, अगर हम बोलकर अपनी बात दूसरों तक पहुंचा पा रहे हैं तो हम मौखिक भाषा का यूज कर रहे हैं। और कुछ ऐसी स्थिति होती है जो बधिर लोग यूज करते हैं वो होती है सांकेतिक भाषा, जिसमें हाथ के इशारों, शरीर, चेहरे के हाव भाव आदि का उपयोग करके अपने विचारों को, अपनी भावनाओं को दूसरे तक पहुंचाने का काम किया जाता है। एक प्रकार से देखा जाए तो बोली जाने वाली भाषाओं से, लिखी जाने वाली भाषाओं से एक अलग संरचना की होती है आपकी सांकेतिक भाषा। और मुख्य रूप से जो जो श्रवण बाधित लोग होते हैं, जो सुन नहीं पाते हैं, जिनको सुनने में दिक्कतें होती हैं, जिसको बोलने में दिक्कतें होती हैं, ऐसे जो बच्चे होते हैं, ऐसे जो लोग होते हैं, वो विशेष तौर पर इस भाषा का प्रयोग करते हैं। और इनके लिए ही इस भाषा का जो महत्व है उसको रेखांकित करने के लिए, उसके लिए जागरूकता फैलाने के लिए 23 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस मनाया जाता है। अगर इस भाषा दिवस की बात करें दोस्तों तो इसका जो प्रस्ताव है वो सबसे पहले 135 राष्ट्र के एक संघ है जिसका नाम है World Federation of the Deaf, इसने इसका प्रस्ताव रखा था और 19 दिसंबर 2017 को यह प्रस्ताव जो था वो सर्वसम्मति से अपना लिया गया था। इसके बाद हम बात करें तो 2018 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय भाषा दिवस मनाया गया था। 1921 को 23 सितंबर के दिन ही जो वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ डेफ था इसकी स्थापना हुई थी, इसीलिए हर साल 23 सितंबर को ही ये दिवस मनाया जाता है। आ, जो सांकेतिक भाषा दिवस है उसकी इस साल की थीम थी we sign for human rights. We sign for human rights जो है वो इस साल की थीम थी। बेसिकली जब एग्जाम में आता है ना यहाँ से कोई प्रश्न तो वो इस प्रकार से पूछा जाता है, थीम वगैरह पूछ लेते हैं। तो आप याद रखिएगा we sign for human rights जो है वो इस साल के सांकेतिक भाषा दिवस की थीम थी। ठीक है दोस्तों, चलिए सांकेतिक भाषा के बारे में एक और चीज याद रखें दोस्तों, तो ये जो the World Federation of the Deaf या जो संस्थान है इसके अनुसार दुनिया भर में लगभग 70 मिलियन से अधिक लोग जो है वो बधिर प्रकृति में आते हैं। ठीक है, और किसी न किसी रूप में अपने जीवन को जीने के लिए, जीवन को आगे बढ़ाने के लिए इस प्रकार से सांकेतिक भाषा का उपयोग करते हैं। ठीक है, याद रखना आप लोगों को। अगला टॉपिक है दोस्तों रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर को हम इसलिए आज चर्चा कर रहे हैं क्योंकि हाल ही में 23 सितंबर के दिन, 23 सितंबर 2021 को इनकी 123वीं जयंती मनाई गई और इसे इन्हें हम एक राष्ट्र कवि के तौर पर जानते हैं रामधारी सिंह दिनकर को। इनके बारे में अगर डिटेल में जाने दोस्तों तो याद रखना कि एक सुविख्यात कवि थे। इनका जन्म 23 सितंबर को 1908 में बेगूसराय के सिमरिया गांव में हुआ था। एक छोटे से किसान परिवार से संबंधित थे। वहां से उठे, अपनी अच्छी एजुकेशन के बाद इन्होंने बड़े लेवल पर एक राष्ट्र कवि के तौर पर जाने गए और जब देश आज़ाद हो गया तो 1952 में इन्हें भारत की प्रथम संसद निर्माण हुआ तो वहां इन्हें राज्यसभा के सदस्य के तौर पर मनोनीत किया गया। फिर यहाँ से वे दिल्ली आ गए। दिल्ली आने का कारण कहीं ये था कि भाई कहीं ना कहीं एक सांसद के तौर पर ये मौजूद थे। अगर आज दिनकर की बात करें दोस्तों तो दिनकर जो वो ओज के कवि माने जाते हैं। इनकी भाषा जो थी वो बहुत ही ज़्यादा प्रभावपूर्ण थी, ओजस्वी थी, सरल भाषा थी इनकी, इसलिए इनकी जो शैली है इसको बहुत ज़्यादा लोगों ने सम्मान दिया, लोगों ने इसको एक्सेप्ट किया। इनकी पुस्तक थी जिसका नाम था संस्कृति के चार अध्याय। एग्जाम में पूछा जा सकता है कि संस्कृति के चार अध्याय जो पुस्तक है वो किसकी थी, तो याद रखिएगा दिनकर जी की थी। इसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया था। इसके अलावा इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार और पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था। तो पद्म भूषण से सम्मानित हुए, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित हुए, साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित हुए, इतने सारे पुरस्कार रामधारी सिंह दिनकर जी को मिले थे, याद रखना है आपको। अगर हम दिनकर की और दूसरी कृतियों की बात करें, दूसरी पुस्तकों की बात करें, तो इसमें दोस्तों एक इंपॉर्टेंट है हुंकार, कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी। कुरुक्षेत्र और रश्मिरथी इनकी बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हुई है, आप सभी ने पढ़ा होगा। इसके अलावा परशुराम की प्रतिज्ञा, उर्वशी, संस्कृति के चार अध्याय, ये सभी इनकी इंपॉर्टेंट कृतियां थी जिनके चलते रामधारी सिंह दिनकर जो थे वो पूरे देश में जाने गए और राष्ट्र कवि के तौर पर स्थापित हुए। ठीक है, अच्छा यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसका नाम है air marshal V R Chaudhari. दोस्तों air marshal V R Chaudhari जो हैं इनको वायुसेना का अगला प्रमुख नियुक्त किया गया है। ये अभी उप प्रमुख air marshal V R Chaudhari जो हैं इन्हें वायुसेना का अगला प्रमुख बना दिया गया है। अभी हमारे जो एयर चीफ मार्शल हैं भदौरिया, जो भदौरिया हमारे जो आ, बोल सकते हैं कि एयर चीफ मार्शल हैं, ये तीस सितंबर को इनकी सेवानिवृत्ति हो जाएगी और तीस सितंबर को जब इनकी सेवानिवृत्ति हो जाएगी तो इनका स्थान जो है वो चौधरी लेंगे। ठीक है, चौधरी जो है वो 1982 दिसंबर में वायुसेना में आए थे और इनमें फाइटर स्ट्रीम के कमीशन में इनको लिया गया था, ये भी आप याद रखेंगे। अगला टॉपिक है दोस्तों एसडीजी प्रोग्रेस अवार्ड। दोस्तों एसडीजी प्रोग्रेस अवार्ड जो है वो एक इंटरनेशनल अवार्ड है जो हाल ही में सतत विकास समाधान नेटवर्क ने बांग्लादेश की जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना इनको दिया है। ये इसलिए दिया गया है क्योंकि विश्व में गरीबी को समाप्त करने, पृथ्वी के पारस्परिक तंत्र की रक्षा करने और सभी के लिए शांति एवं समृद्धि सुनिश्चित करने के लिए जो कार्रवाई करने की बात होती है, इसका सार्वभौमिक आह्वान की बात होती है, इसलिए यह अवार्ड इन्हें दिया गया। किसके द्वारा दिया गया है? ये संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रायोजित एक नेटवर्क है, एक संस्थान है, उसने ये अवार्ड दिया है। किसको? शेख हसीना को। एसडीजी पुरस्कार की यदि हम बात करें दोस्तों तो याद रखना कि सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में जो भी प्रयास होते हैं उनकी मान्यता प्रदान करने के लिए किया जाता है। अर्थशास्त्री और विकास के रणनीतिकार जो है जिनका नाम है प्रोफेसर जेफरी डी सेच, इनके नेतृत्व में सतत विकास समाधान नेटवर्क की स्थापना 2012 में की गई थी और संयुक्त राष्ट्र के महासचिव के तत्वाधान में इसकी स्थापना की गई थी। और यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना जो सतत विकास के लक्ष्यों को व्यवहारिक समाधान के रूप में बढ़ावा देने के लिए विश्व के वैज्ञानिकों, तकनीकी विशेषज्ञों को जुटाता है, विकास प्रदर्शनों में देश के विशिष्ट प्रतिस्पर्धात्मकता का आकलन करता है और एक रिपोर्ट देकर यह अवार्ड प्रदान किया जाता है। ठीक है दोस्तों।